हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आप सभी का आपके अपने YouTube channel sociology with Sangeeta में मैं संगीता स्वागत करती हूं। और इस चैनल के माध्यम से हम लोग SOCIOLOGY के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के प्रिपरेशन करते हैं। आपको इस चैनल में डेली दो क्लासेस मिलती हैं, जिसमें कि मॉर्निंग के आठ बजे के क्लास में हम लोग कवर कर रहे हैं bpsc 4.0 के SOCIOLOGY के सिलेबस को, और रात के आठ बजे हम लोग कवर कर रहे हैं jharkhand lady supervisor और झारखंड सीडीपीओ के सिलेबस को। तो वैसे स्टूडेंट्स जो paid group से जुड़ना चाहते हैं और आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग नोट्स को परचेस करना चाहते हैं, तो जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है आप उसमें कॉन्टैक्ट करके नोट्स को परचेस कर सकते हैं। और जो मेरे paid group के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मैं टेलीग्राम पे फ्री में टेस्ट भी अरेंज करती हूँ, ताकि आपकी जो प्रिपरेशन है वो बेहतर से बेहतर बनते चले। आज का जो हमारा रिवीजन का टॉपिक है वो है UNIT-19 का जनजातीय समाज अर्थात TRIBAL SOCIETIES के संदर्भ में हम लोग देखेंगे कि कैसे क्वेश्चन जो है इससे पूछे जाते हैं। तो क्लास को आप लोग क्लास तक जरूर देखिए और चलिए क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम लोग जनजातीय समाज के अंतर्गत अल्पसंख्यक, दलित वर्ग, जनजातीय समुदाय, अन्य पिछड़े वर्ग जिसके अंतर्गत आपका S T, S T, S C और ओबीसी एवं महिला उत्पीड़न से रिलेटेड जो क्वेश्चंस है उसको एक एक करके देखेंगे। तो आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो यह पूछा जा रहा है कि मंडल आयोग ने अन्य पिछड़े वर्गों के चयन में निम्नलिखित में से किस समूह का आधार माना है? मंडल आयोग, ठीक है, तो ये किससे रिलेटेड है? तो ये अन्य पिछड़े वर्गों के चयन में इनके सामाजिक, शैक्षणिक एवं आर्थिक पिछड़ेपन को इंगित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। यहाँ पे आपको नहीं के बारे में पूछा जा रहा है। तो ये जो जिस प्रकार से राष्ट्रीय महिला आयोग है, राष्ट्रीय महिला कोष है, राष्ट्रीय महिला आपका समृद्धि योजना है, रोजगार और प्रशिक्षण कार्यक्रम है, तो इन सभी के डेट को भी हम लोग को याद रखना पड़ेगा। तो हम लोग एक एक करके देख लेते हैं कि राष्ट्रीय महिला आयोग, इसका गठन 1992 में किया गया था, महिला कोष 1993 में, समृद्धि योजना 1993 में, रोजगार और प्रशिक्षण कार्यक्रम 1980 में किया गया था। डेट को आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री कि भारत में अनुसूचित जनजातियों को सरकारी सेवाओं में कितने प्रतिशत आरक्षण निर्धारित किए गए। जो अनुसूचित जनजातियां हैं उनको सरकारी सेवा में 7.5% का आरक्षण मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग का गठन कब किया गया था? तो इसका जो गठन है ये 1992 में किया गया था। और अल्पसंख्यक जिनके जिसके अंतर्गत आपको पांच धार्मिक अल्पसंख्यक की बात की जा रही है, जिसमें मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध और पारसी आते हैं। इन समुदाय के जो लोग होते हैं इनके हितों की रक्षा के लिए इस प्रकार के आयोग का गठन किया जाता है।
उसके बाद बोला जा रहा है कि 2014 में जैन धर्म को अल्पसंख्यक के रूप में अधिसूचित किया गया। फिर जैन धर्म को भी 2014 से अल्पसंख्यक बोला गया है। और आयोग में एक अध्यक्ष रहते हैं, एक उपाध्यक्ष रहते हैं और पांच सदस्यों की एक टीम रहती है जो कि अल्पसंख्यक समुदायों का प्रतिनिधित्व करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बीना अग्रवाल एक विकास अर्थशास्त्री है जो जानी जाती हैं किसके लिए? तो वो महिला संपत्ति अधिकार कार्य के लिए जानी जाती हैं। कौन? बीना अग्रवाल। क्या है वो? एक अर्थशास्त्री हैं, विकास अर्थशास्त्री, और वो महिला संपत्ति अधिकार कार्य के लिए जानी जाती हैं। उनका जो शोध है, उनका जो योगदान है, सिद्धांत और अनुभवजन्य विश्लेषण दोनों उसमें शामिल होते हैं। उन, उन्होंने 12 पुस्तकों और 84 अकादमिक पेपर उनमें शामिल किए हैं, उन्होंने इसकी रचना की है। और वो विशेष रूप से एक राजनीतिक अर्थव्यवस्था और लैंगिक दृष्टिकोण से विभिन्न प्रकार के जो उनके विषय संपत्ति होते हैं, भूमि सुधार और आजीविका पर वो अपना लेख लिखती है महिलाओं से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्थिक असमानताओं के विनाश के लिए बिना नारीवादी लक्ष्यों को महसूस नहीं किया जा सकता, यह विचार किनका है? तो ये समाजवादी नारीवाद का विचारधारा है। कैसी विचारधारा है? ये समाजवादी नारीवादी विचारधारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में पिछड़ा वर्ग आयोग के प्रथम सभापति कौन थे? तो प्रथम अगर बोला जाएगा तो आपका काका कालेलकर होंगे, और अगर द्वितीय बोला जाएगा तो बीपी मंडल भी होंगे पिछड़ा वर्ग में। और भारत में बोला जा रहा है कि इसके जो सदस्य हैं उनका अनुच्छेद 340 राष्ट्रपति को सामान्य पिछड़े वर्गों की हालत की जांच और कल्याण के उपाय सुझाने हेतु आयोग की नियुक्ति का अधिकार होता है। मतलब राष्ट्रपति को यह अधिकार प्राप्त होता है कि वो 340 में जो सामान्य पिछड़े वर्ग हैं उनके जांच कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सी एक दो भातृदल ते बालियोल और ताड़ थाड़ोल में बटी हुई है? ये जो बात बोल रही है, बोला जा रहा है, ये टोडा जनजाति है, जिसमें जो भा दो प्रकार के भातृदल आपको देखने को मिलेंगे। एक तो हो गए तार थड़ोल और दूसरा हो गया तीवालियोल। ये अंतर्विवाही हैं, यद्यपि ये कई बहिर्विवाही कुलों में भी ये बटे हुए देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से दलित नारीवाद के क्षेत्र में किसका योगदान है? तो दलित नारीवाद अगर पूछेगा तो शर्मिला रेगे का योगदान है, जिन्होंने 1990 के दशक में स्वायत्त दलित महिला संगठनों के दावे ने नारीवादी आंदोलन के ब्राह्मणवाद और दलित राजनीति की पितृसत्तात्मक सभाओं को उन्होंने रेखांकित करने के लिए एक महत्वपूर्ण सैद्धांतिक और राजनीतिक चुनौतियां उत्पन्न की थी। और एक चीज़ मैं बोलना चाहती हूँ कि आप लोगों का जो ये क्लास हो रहा है ये रिवीजन क्लास हो रहा है। ऑलरेडी मैं बहुत सारे इससे रिलेटेड टॉपिक जो है वो बना दी हूँ। आप लोग को अगर देखना है थ्योरी तो प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप लोग वहाँ पर जाकर उसको चेकआउट कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पीपुल ऑफ इंडिया प्रोजेक्ट के अनुसार भारत में समुदायों की संख्या कितनी है, टोटल कितने समुदाय हैं? तो याद रखिएगा पीपुल ऑफ इंडिया प्रोजेक्ट ने भारत की जो समुदायों की संख्या बताई है वो है 4635। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सन 1931 की जनगणना में हटन ने अस्पृश्य जातियों को किस नाम से संबोधित किया था? तो वे बाहरी जाति बोले थे। किस क्या बोले थे? जो, अ, आपके जो अस्पृश्य जाति है उनको बाहरी जाति बोले थे। ये ऐसे भी पूछ सकता है कि हटन ने बाहरी जातियों को क्या नाम दिया था, तो वो, वो हो गया आपका अस्पृश्य जातियों के लिए बाहरी जाति का प्रयोग वे करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनुसूचित जातियों का प्रयोग एक सरकारी लेबल के रूप में किया जाता है क्योंकि यदि उनकी जाति सरकारी अनुसूची में सूचीबद्ध होती है तो क्यों, क्या बोला जा रहा है कि जाति के जो सदस्य होते हैं वह सकारात्मक कार्रवाई के कई लाभों एवं संरक्षण के लिए पात्र बन जाते हैं। जब मान लीजिए कोई अनुसूचित जाति है, अगर उसको सरकारी रूप से ये मान्यता दे दी जाए कि हाँ आप अनुसूचित जाति के, तो उनको तो स्पेशल लाभ तो मिलेगा ना, सब उनका राशन में, हर चीज़ में, कार्ड में, जो राशन कार्ड बनता है वो सब चीज़ में उनको मिलेगा। नेक्स्ट है कि भारत में अस्पृश्य जातियों को अनुसूचित जातियों का नया नाम किसके द्वारा दिया गया? मतलब अस्पृश्य जो जातियां हैं वो अनुसूचित जातियों के अंतर्गत आई, तो ये नाम किनके द्वारा दिया गया? तो यह नाम किनके द्वारा दिया गया था? साइमन कमीशन जी के द्वारा दिया गया था। ठीक है, अनुसूचित जातियों का अर्थ होता है उन जातियों से लगाया जाता है जिन्हें धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक सुविधाएं दिलाने के लिए उनका उल्लेख अनुसंधान जो संविधान है उसकी अनुसूची में किया गया, इसलिए उनको अनुसूचित जाति बोला जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा नारीवादी सिद्धांत इस विश्वास से अभिलिखित होता है कि पितृतंत्र महिलाओं के उत्पीड़न का प्रमुख तथा सार्वभौमिक कारण है? ठीक है, तो नारीवाद का बोला जा रहा है तो ये क्रांतिकारी नारीवाद के अंतर्गत आपका आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस विद्वान ने जनजातीय संविधान जो समस्याएं हैं उनके समाधान के लिए राष्ट्रीय उपवन की स्थापना की है? तो वेरियर एल्विन हो जाएंगे और उन्होंने अनुसूचित जाति और आदिम जाति कमीशन में सचिव के रूप में वे कार्य कर चुके हैं और 1960 में सरकार को इसकी रिपोर्ट उन्होंने प्रस्तुत की थी। एल्विन जो थे वो भारत सरकार जनजातीय मामलों के सलाहकार भी रहे और राष्ट्रीय उपवन की स्थापना किनके द्वारा की गई है? तो वेरियर एल्विन जी के द्वारा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में वर्ष 2001 को किस वर्ष के रूप में घोषित किया गया है? तो 2001 जो है ये आपका महिला सशक्तिकरण वर्ष के रूप में इसको इंगित किया गया है। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान में तिहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा निम्नलिखित में से किन किन वर्गों को आरक्षण दिया गया है। तो तिहत्तरवां जो संविधान संशोधन ये कब किया गया था? तो 1993 में किया गया था। इसमें एक नया भाग, भाग नौ और एक नई अनुसूची जोड़ी गई थी, ग्यारहवीं अनुसूची। इसमें जो तिहत्तरवां है उसको हम लोग पंचायती राज व्यवस्था से भी जानते हैं। और इसी पंचायती राज व्यवस्था में बोला गया कि एक बटा तिहाई प्रतिशत जो स्थान है वो महिलाओं के लिए आरक्षित रहेगा एवं अनुसूचित जाति एवं जो अनुसूचित जनजाति हैं, ठीक है, उनके लिए भी स्थान आरक्षित रहेगा। ये तिहत्तरवां संविधान संशोधन में ही बात की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सती को कब से अवैध घोषित कर दिया है? जो सती प्रथा थी ये 1829 में अवैध घोषित कर दी गई। इसको अवैध घोषित करवाने में राजा राम मोहन राय ने बहुत मेहनत की और अगर अंग्रेज अधिकारी की बात की जाए तो विलियम बेंटिक ने भी इसमें बहुत ही ज़्यादा अपने प्रयास के माध्यम से इसको, ये जो कुप्रथा थी इसको बंद करवाया। नेक्स्ट है कि निम्नांकित में से कौन एक सामाजिक समस्या है? तो आपका महामारी, पागलपन, भूकंप या अस्पृश्यता। तो जो अस्पृश्यता है ये एक बहुत ही भयंकर सामाजिक समस्या हमें देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महिलाओं के प्रति होने वाले अपराधों को, अपराधों की जो प्रकृति है उसको आपराधिक हिंसा, घरेलू हिंसा एवं सामाजिक हिंसा के रूप में किसने वर्गीकरण किया है? तो राम आहूजा ने किया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस आयोग द्वारा अन्य पिछड़े वर्गों हेतु निश्चित प्रतिशत आरक्षण की संस्तुति की गई थी और जिसे भारत सरकार द्वारा लागू किया गया था? तो जो पिछड़े वर्ग है उनके लिए जो आयोग का गठन किया गया था उस आयोग का नाम था मंडल आयोग, ठीक है। मंडल कमीशन का गठन कब किया गया था? तो 1979 में। उस समय जो तत्कालीन पार्टी थी जनता पार्टी, उनके द्वारा ये किया गया था। इसको चीज़ को याद रखिएगा। और मंडल आयोग ने देश में 52% जनसंख्या को ओबीसी माना, जिसमें 3743 जो जातियां हैं वो ओबीसी के अंतर्गत आ जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सन 1977 में जनता पार्टी सरकार द्वारा अपने चुनाव घोषणा पत्र में आरक्षण देने संबंधी वादे के अनुरूप पिछड़े वर्गों के लिए जिस आयोग का गठन किया गया उसके अध्यक्ष कौन थे? तो कौन थे? बीपी मंडल थे। इस चीज को याद रखिएगा। नेक्स्ट है कि भारत में नारी विकास एवं कल्याण हेतु राष्ट्रीय नीति कब बनाई गई? तो 1976 में बनाई गई। यहाँ पे आपके कथन और तर्क दिए गए हैं। तो कथन बोला जा रहा है कि अल्पसंख्यक समूह अक्सर बहुसंख्यकों के प्रति अविश्वास व्यक्त करते हैं। तर्क ये है कि अल्पसंख्यक समूह प्राय पूर्वाग्रह और पक्षपात के शिकार होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर ये हो जाएगा कि ए और आर दोनों सही है, लेकिन आर जो है ए का आर सही स्पष्टीकरण नहीं है। अर्थात लुइस बर्थ ने अल्पसंख्यक समूह को परिभाषित करते हुए लिखा कि यह व्यक्तियों का ऐसा समूह है जिसे उनकी शारीरिक और सांस्कृतिक विशेषताओं के आधार पर उस समाज के अन्य व्यक्तियों से जिसमें वे रहते हैं भेदभावपूर्ण और असमान व्यवहार करके इस प्रकार अलग-अलग कर दिया जाता है कि वह स्वयं ये सोचने के लिए मजबूर हो जाते हैं कि उनके साथ सामूहिक रूप से भेदभाव किया जा रहा है। अल्पसंख्यक मतलब संख्या में थोड़े, तो नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि जो बाकी जो समाज में जो जातियां हैं, जनजातियां, उनकी तुलना में उनकी जो मात्रा है, उनकी जो संख्या है वो कम होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से भारत में बढ़ते तलाक के कारण कौन से हैं? तो क्या कौन सा कारण हो जाए? तो महिलाओं का आर्थिक स्वावलंबन, ये जो तलाक का बहुत ज़्यादा एक प्रभाव देता है। नेक्स्ट है अनुसूचित जाति फेडरेशन की स्थापना किनके द्वारा की गई? तो अनुसूचित जाति फेडरेशन की स्थापना बी आर अंबेडकर जी ने की थी। वे भारत की जाति व्यवस्था के घोर विरोधी एवं कटु आलोचक थे। जाति व्यवस्था पर आधारित इनकी प्रमुख कृतियां थी annihilation of caste 1936, the Untouchables 1948। Untouchables से तो बहुत बार क्वेश्चन आपको देखने को भी मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि काका कालेलकर कमीशन के अनुसार पिछड़े वर्गों के निर्धारण का मापदंड क्या, कैसा बोलेगा कि ये पिछड़े वर्ग है? तो उनकी जाति के आधार पर। नेक्स्ट है कि पिछड़ा वर्ग आयोग का अध्यक्ष कौन था जिसने अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी के लिए 27% का आरक्षण का प्रस्ताव रखा था? तो पिछड़ा वर्ग में कौन रखे थे प्रस्ताव? तो वीपी मंडल जी रखे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2005 की घरेलू हिंसा अधिनियम में क्या नहीं सम्मिलित है? तो क्या नहीं सम्मिलित बोला जा रहा है? तो आपका इसमें वास्तविक दुर्व्यवहार, लैंगिक दुर्व्यवहार और मौखिक दुर्व्यवहार तथा भावनात्मक दुर्व्यवहार, ये जो बोल रहा है कि घरेलू हिंसा जो है इसमें शामिल किया गया है। तो शामिल कौन किसको किसको किया गया है? शारीरिक, लैंगिक, मौखिक, भावनात्मक और आर्थिक, इन पांचों को इसमें शामिल किया गया है। नेक्स्ट है कि भारतीय इतिहास के किस युग को स्त्री जाति के लिए काला युग बोला गया है? तो जो भारतीय इतिहास का मध्यकाल था वो स्त्रियों के लिए काला युग था, क्योंकि इसी युग में पर्दा प्रथा, बाल विवाह को बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिला, विधवाओं का पुनर्विवाह वो समाप्त हो गया, सती प्रथा बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी और साथ ही साथ स्त्रियों को संपत्ति पर अधिकार भी नहीं था, इसलिए मध्यकाल को काला युग के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है कि अनुसूचित जाति शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तभी हम लोगों ने देखा साइमन कमीशन जी के द्वारा किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शेड्यूल्ड कास्ट शब्द सर्वप्रथम प्रयोग में कब आया था? तो 1935 में। दुर्बल वर्ग कौन नहीं है? ठीक है, तो जो लघु सीमांत कृषक हैं उनको दुर्बल वर्ग के अंतर्गत नहीं रखा जाता है। नेक्स्ट है कि हटन के द्वारा अनुसूचित जाति के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो हटन ने कौन सा प्रयोग किया था? अस्पृश्य जाति की बात की थी। किसकी बात की थी? अस्पृश्य जाति के बारे में वे बात करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों का हिमायती था? कौन इसके संदर्भ में बहुत ज़्यादा इसको हेल्प करते थे? किनको जाना जाता है? महात्मा गांधी जी को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में पिछड़ा वर्ग आयोग के प्रथम सभापति कौन थे? तो काका कालेलकर थे। ये चीज को याद रखिएगा। नेक्स्ट है, पिछड़े वर्ग की समस्याओं के निदान में किसने सबसे अधिक पहल की थी? तो समाज नीति निर्माताओं ने इस पे बहुत ज़्यादा पहल की थी। इसका हम लोग एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं कि राष्ट्रपति द्वारा अनुच्छेद 340 के प्रावधानों के तहत अब तक दो पिछड़े वर्ग आयोग गठित किए गए थे। 1953 में काका कालेलकर आयोग और 1978 में बीपी मंडल आयोग। रामानंदन प्रसाद आयोग की रिपोर्ट में पिछड़े वर्ग के संपन्न लोगों की पहचान के लिए सीमा निर्धारित हेतु इसकी जो संस्तुति थी वो प्रस्तुत की गई थी। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय महिला आयोग का गठन कब किया गया था? तो 1992 में, 31 जनवरी 1992 में इस गठन किया गया था। और अगर पूछा जाए कि राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम कब बना था, तो 1990 में बना था, क्योंकि पहले अधिनियम बनता है उसके बाद फिर कोई आयोग का गठन किया जाता है। आज की क्लास इतनी तक ही रहती है। ये जो क्लास है जनजातीय समाज, इसको मैं एक और वीडियो में लेकर आऊँगी पार्ट टू में, जिसमें हम लोग वन लाइनर फॉर्म में भी इसके क्वेश्चन देखेंगे और कुछ क्वेश्चन जो ऑप्शन वाले भी देखेंगे। तो चैनल के साथ आप लोग बने रहिए और आज जितने क्वेश्चन आप लोग को करवाए गए हैं उन सभी को आप लोग जरूर रिवीजन कीजिए। तो मेरे चैनल के साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।